Bihar से Jharkhand के बीच अब महज सात घंटे में सफ़र होगा। टाटानगर से एक नई ट्रेन का संचालन शुरू होगा और रेलवे इस नई ट्रेन को चलाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आइए जानते हैं इस ट्रेन के डिटेल्स के बारे में। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर ले सब्सक्राइब। रेलवे की ओर से जारी नोटिफिकेशन के अनुसार Jharkhand के टाटानगर रेलवे स्टेशन से सेमी हाई स्पीड ट्रेन की तर्ज पर तेजस एक्सप्रेस ट्रेन चलाया जाएगा। आईआरसीटीसी की ओर से मुंबई, दिल्ली एवं अन्य रूट पर तेजस एक्सप्रेस ट्रेन चल रही है, जिससे लोगों को बेहतर स्पीड और कम समय में यात्रा करने का सुविधा मिल रहा है। और ऐसे में अब Bihar और Jharkhand के यात्रियों को भी सुविधा मिलेगी। दक्षिण पूर्व railway zone Tejas express train के लिए भीड़ वाला मार्ग खोजने में जुटा है, ताकि साढ़े सात सौ से ज़्यादा क्षमता वाली ट्रेन खाली ना जाए। आपको बता दें कि टाटानगर से पटना समेत अन्य किसी एक मार्ग पर तेजस एक्सप्रेस ट्रेन दौड़ेगी। Bihar से Jharkhand के बीच कनेक्टिविटी बेहद ज़रूरी है, जिससे 160 के साथ साथ 180 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चलने वाली तेजस एक्सप्रेस ट्रेन से लोग सात से आठ घंटे में पटना पहुंच सकेंगे, जबकि अन्य ट्रेनों में टाटा से पटना जाने में 11 घंटे का समय लगभग लगता है। कई ट्रेनों में इससे ज़्यादा भी समय लग जाता है। चक्रधरपुर के डीआरएम ने बताया कि मंडल से वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलने की जानकारी के साथ साथ टाटानगर और हावड़ा मुंबई रेल लाइन पर भी सेमी हाई स्पीड ट्रेन चलनी चाहिए, जिससे यात्रियों के यात्रा समय में कटौती की जा सके और देश की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन जो पूरी तरह से एसी है, इससे पैसेंजरों के सुविधा ऑटोमेटिक बढ़ जाएंगे। आइए बात करते हैं ट्रेन के सुविधा के बारे में। पैसेंजरों के लिए मनोरंजन के लिए एलईडी लगी रहेगी और ऑटोमेटिक दरवाजे रहेंगे। सभी कोच में ऑटोमेटिक फायर अलार्म और डिटेक्शन सिस्टम लगा रहेगा। कोच में एसी की व्यवस्था के अलावे ऑटोमेटिक ब्रेकिंग सिस्टम और कोच में बायो वैक्यूम टॉयलेट जैसी अन्य सुविधाएं दी गई है। इस ट्रेन के चलने से पैसेंजरों को जहां पर आम ट्रेनों के मुकाबले बेहतर सुविधा मिल सकेगा, वहीं यात्रा करने के दौरान समय की भी बचत होगी। तो उम्मीद करते हैं कि इस रूट पर भी रेलवे जल्द एक नई ट्रेन उपलब्ध कराएगी। हालांकि अभी तक यह ट्रेन प्रस्तावित है और माना जा रहा है कि इस रूट पर भी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चलनी चाहिए, जो कि दो बड़े शहरों को आपस में कनेक्ट करेगी, जिससे Bihar से Jharkhand के बीच सफ़र करने वाले यात्रियों को सुविधा होगी। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब नई ट्रेनों के अपडेट के लिए।